तो ये लाइव तो स्विरे हम आपको दिखा रहे हैं हरियाना के करनाल जिले से जहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस परकार से सोरव के इंसाफ के लिए जियां सोरव के इंसाफ के लिए जो एक प्रोटेस्ट है वो यहाँ पर देखा जा रहा है यह आप देख सकते हैं कि किस की जो भीड है वो यहां पर जरूर देखी जा रही ए इस वीडियो को देखने वाले वीडियो को जा जाथा जाथा शियर करें ताकि यह जानकारी हर एक तक पहुंचाई जा सके यह आप देख सकते हैं हर्याना के करनाल जिले की ये तस्वीरे हैं तो फिलाव आप ये देख सकते हैं कि कुछ भी बोलने को तयार नहीं है लेकिन इंसाफ की जो मांग है वो फिलाव जुरूर यहां पर देखी जा रही है और D.C. कारियाले DC कारियाले में पहुंचते हुए दिखाई दे रहे हैं तो वीडियो को आप जादा से जादा शेयर अवशे करने ताकि यह जानकारी हरेक्टे पहुंचाई जासे कि आप यह साब तस्वीरों में देख सकते हैं सोरव क्यों इंसाफ नहीं मिला और उसी के चलते जियां उसी के चलते आप यह देख सकते हैं कि किस परकार से एक भारी जो संख्या है लोगों की इंसाफ के लिए जियां इंसाफ के लिए भारी लोगों की संख्या यहां पर जुरूर देखी जा रही है हर्याना के करनाल जिले से जियां हर्याना के करनाल जिले से इस वक्त हम आपको ये तस्वीरे दिखा रहे हैं जहां पर आप देख सकते हैं कि किस परकार से भारी लोगों की संख्या जो है जरूर यहां पर देखी जा रही है वीडियो को देखने वाले वीडियो को जादा से जादा शियर करें ताकि यह जानकारी हर एक तक पहुंचाई जा सके यह आप देख सकते हैं कि किस परकार से काफी लोग जो हैं डिसी कारयाले जाएंगे जी जी बिल्कुल जी डिसी कारयाले जाएंगे जी क्या मांगे आपकी तो यह आप देख सकते हैं कि DC कार्याले में जाते हुए जरूर दिखाई दे रहे हैं जितने वीवर्स हमारी इस ख़बर को देख रहे हैं इस ख़बर को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दीजिएगा हांसी चोक से काफिला चला है और जिला उपायुक्त कार्याले तकि यह पहुंचेगा और किस परकार से प्रोटेस्ट करते हुए जरूर नजर आए तो इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो को जादा से जादा शेयर भी वश्य कर देजिएगा हरियाना के करनाल जिले की इस वक्त हम आपको यह तस्विरे दिखा रहे हैं जहां पर सोरव को लेकर एक प्रोटेस्ट यहां पर जरूर देखा गया सोरव को नियाई नहीं मिला और उसी के चलते काफी जो लोग हैं करनाल जिला उपायुक्त कार्याले में जाने की यहां पर फिलहाल एक जो बात है वो यहां पर जुरूर देखी जा रही है इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो को ज़्यादा शेयर भी वश्य करें आपडेट आपको देते रहेंगे